नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी लोगों का हमारी आच की वेंजडे की प्रेजंटेशन में छोटे से वीडियो है जैसा कि मैंने बोला मैं कोशिश कर रहा हूं आज की छोट शोटे वीडियो बने तो आज हम बात करेंगे टेस्टास्टरॉन लेने के अलग अलग त प्राइब तो उसे क्या फरक पड़ेगा कई लोगों को इंजेक्शन से प्रॉब्लम भी होती है जैसे खून बहने लगता है तो रुकता नहीं है और तमाम तरीके सूजन ज्यादा होती है चोड लग जाती है इस तरह की चीज़े रहती है तो उन लोगता है कि भई हम जो है जैल या वो खाएं क्या कैते हैं कैप्सूल का उसे ज्यादा फरक पड़ेगा तो आज हम उसी के बारे में आपको बताएंगे मैं उसी के बारे में आपको बताऊंगा कि क्या क्या होता है और किस चीज का क्या फरक रहता है किस से मतलब जो है जो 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 ज हो उनका प्रकार के स्टस्टोस्ट्र अ क्या फ्रक्ट दूसरा आपका जेल या फिर पैच जो होता है उसके तौर पर लिया जा सकता है और तीसरा होता है आपका गोली यहाना गोली आप खाते हैं और तो यह तीन तरीके के जो होते हैं उसमें आप देखिए कि इसमें फरक क्या क्या रहता है यह मैं आपको बताता हूँ में प包 हक assisted report हो और वाली के सबस्राइब होक्ति है जिस अफ़ा इसमें तो मैं पूरा इसके ऐस्षेट पूरा?- और वो विडियो अप्लब्ध है, आप हमारे यूटूब पे जाकर करके देख सकते हैं उसको, कि आपका जो टेस्टियो से चल रहा है कि नहीं, आपके प्रभाव जो है जो है ऊस विडियो में जाकर करके चेक कर सकते हैं, अभी जाएगे चेक करिए कि 3 महीने पर क्या है उसे साब से मैंने पूरा एक टाइम लाइन तयार किया है तो आप जिस तरह से टेस्ट्रोस्ट्रों लेते हैं यह प्रभावित करता है कि परिवर्तन आपके शरीर में कितनी तेजी से होता है कि आवाज कब बदल रही है ठीक है फिर आपको जो है दाडी मूच कब आ रही है मासिक धर्म कब बंद हो रहा है यह सब चीज़ें जो है इससे काफी फरक पड़ता है कि आपके किस तरीके से ले रहे हैं तो ट्रांस डर्मल अप्लिकेशन जो होती है जो पैच क्रीन या जेल की तौर पर लिया जाता है वो मैस्किलिनाइजेशन के तौर पर यानि कि आपक होता है वो इंजेक्शन के समान डिग्री में के का पही काम करता है एक तरीके से आता है लेकिन मासिक धर्म को रोकने में और चहरे और शरीर पे बालों को बढ़ाने के लिए ट्रांस डर्मल टेस्टोस्तोरन जो है वो थोड़ा अधिक समय लेता है क्यूं लेता है अब वो जो प्रभाव है वो transdermal application से बहुत जादा तेज होता है जादा होता है इसलिए जैसा कि मैंने कहा कि 90% ट्रांस्मेंट जो है पुरे विश्व में वो testosterone का injection ही लेते हैं बहुत कम लोग है जो oral लेते हैं या फिर cream लगाते हैं ठीक है उसमें आपको बहुत चीज़ें ध्यान भ वाजबारी होगी तो वो दिकत आ सकती है तो आपको ध्यान भी बहुत रखना पड़ता है और जैसे कि हमने बोला कि बहुत बड़ा फरक जो है injection बनाम transdermal application वो यह है कि मासिक धर्म को रोकने में जो की तीन महीने के अंदर-अंदर आपको मासिक धर्म जो है वो testosterone चुरू क और चेहरे के बाल दाड़ी मुच और चेहरे के बाकी बाल को बढ़ाने में भी वो थोड़ा अधिक समय लेता है है ना अच्छा फिर मासिक धर्म को रोकने के लिए जो oral testosterone है वो सबसे कम प्रभावी है इसलिए इसका आमतर को प्योग नहीं किया जाता बहुत ही कम लोग है जो oral लेते होंगे मैंने सुना ही नहीं है कि oral tablet को लेता है बहुत हिकम लेते हैं जादा तर जो है injection लगाते हैं मैंने patch और क्रीम वाले भी बहुत भाई देखे हैं जो करते हैं कि हां patches लगाते हैं रात में हर रात में छोटा सा एक patch लगा लिया तो रोज रोज लगता रहता है नियमत रूप से उसका उप्योग होता है ना कि जैसे की injection में होता है कि आप दो हफ़ते में एक बार या फिर महीने में एक बार या फिर हर हफते एक बार वैसा नहीं हो रोज रात में लगता है क्या कहते हैं इसमें जैसे मैंने बोला कि उसको रोकने में न ये करीब साल भर भी लगा देता है तो फिर आपको ऐसा लगएगा कि हम फायदा ही क्या है हम लेना क्यों शुरू कर रहे है तो तीन महिने के अंदर-अंदर बंद होने चाहिए हर हाल में तो यह सबसे कम अग्रेजी में बोलते हैं और एक फिर बॉटम आता है एक शिखर आता है और उसके डूबकी आती है कि आपने जब लगाया पहला दिन है आज अपना टेसराश्वान का इंजेक्शन लगाया तो तो भीया मतलब ऐसा लगता है कि आप बिलकुल ही पता नहीं कहां हो कहां पह और सक्षबी नहीं करने है और शक्तिती है कि लगता है और शबैके मतलों गता है कि इसी में आप उती है कि आप एस्प्रक्तकर से बात करें और अप हमको जुझे कई ऑड़ हंच्छन हर दौ कि और महीने-का भूघत को उनसे हैं और उसमें क्या कर सकते हैं, कि आप Transdermal या फिर जो Mokic Ural Tablets है, उसको खा कर के आप सकते हैं, क्योंकि उसमें क्या होता है, regular application रहता है, रोज की रोज, पैज जो है आपके रोज लग रहा है, गोली आपको रोज खानी है, तो फिर वो नियमत प्रभाव रहता है, उसमें ऐसा मैं भी यही बोलूगा कि अगर कोई बहुत जादा दिक्कत आपको नहीं है तो आप जरूर यही करें इंजेक्शन ही लगवाएं किसी और चीज़ को इस्तेमाल करने की बजाए ठीक है तो आशा करता हूं आज का कॉल आपको अच्छा लगा होगा और अच्छा कुछ सीखने क अगर किसी के पास है तो इसको डिलीट कर दें और नए नंबर पर ही जो है आप मेसेज या कॉल आपको करना वहाट साप पर आप कर सकते हैं वाइट आशा करते हैं आपका शाल बहुत बढ़िया भीता होगा और इस नए साल के लिए बहुत-बहुत आप लोगों को शुभ कामना है और मैं आशा करता हूं कि साल आपके सारे सपने पूरे हो आपका टेस्टोस्टरान शुडू हो जाए आपकी सर्जरीज हो जाए और